आगे बढ़ सकता है अभी क्या मिला है हमारा को इतना लोन से लिया है इतना लोन से लिया है अभी ओ लोन से पे करना बहुत बिश्कुल होता है गौपांमिंट एंपरफर को एक तारीक साल ही नहीं नहीं दे सकता है यह इस्तिति है यह 12 अर्य हर विशे पर हर खटमी पर ट्यलंगाना विकास की clearly काम कर रहे वर इसलंगाना सर्कार कैसि है तो मुलिश सरकार, आने वाले दिन में थैलंगाना विकास के लिए अगर केंदर 산 बिना के इंदर सरकार देके तो एक काम भी नहीं कर सकते हैं ये स्टीटी है और मैं एक वजारन एक्जाम्पूल लेता हूँ जो रीजनल रिंग रोड है उसके आवा आउटर रिंग रोड है आउटर रिंग रोड तीस साल के लिए बेच दिया है पैसे के लिए क्योंकि आज स साथ कुर कूश कण रोना चाहिए है वरना छे महओने पहले लिकषय आपने क्याओं से नहीं के कारण चेल महीने पहले रिकर रह न्योंडर कि यह आइडरबाद में जितने जयमीन है और सरकार के द्वारा रैलीव स्टेशन के विकास पर बीए भील सांसिटी के विकास पर भी हो ट्राइबलम्रूज wires Him kmलाइं बेश चलम मगाथ योम हिद्ध हैं जो आने वाले पिडी के लिए रोकना चाहिए वाइशिक के लिए कुछ राइज रख रोकना चाहिए महार थैलंगाना सरकार लगातार लैंड बेच कर वह फैसे से साधislей देना पढ़ा कित्यी अच्छे एकनेमिकल स्थीति में तेलंगाना आज ख्यास्तिती है इसलिए आप लों से अंडूद करना चाहता हूं तेलंगाना में डबल इंजन सरकार आना चाहिए तेलंगाना विकास के लिए मुड़ी जी का संयोग होना चाहिए अब इसंविए ने वाला द कि जैए ही उन्ने मातरूं होद बहुत धन्याद सीकेशन जड़ी जी मैं भी सीकेशन जड़ी से अन्रोद करता हूं कि आज हमारे ग्रहुमंत्रिया हमारे प्रियर नेता स्यामिश शाजी का गुल्दस्ता और शाल के साथ उनका सागत करें हमें जिसका इंत्या था हमें बहुत खुशी है कि आज हमारे प्रियर नेता स्यामिश शाय में हैं अब मैं यह उन्चा आग्रा करता हूं कि हमें संबुदित करें अब यह उन्चा आग्रा करें मन्च परुपस्तित जन्तापाटी के अध्यक्स श्रीमान जी की सिंडेड़ी जी भारती जन्तापाटी का प्रदेश का नित्रूतोगण समाज के विबिन वर्गों से मन्च पर विराजमान महतवपून नागरिगण राजी कारेकर में आये हुए सभी हिद्राबाद के अलग-अलग समाज के अलग-अलग भर्गों के प्रतिदी गण्ड आप सभी को नमस्कार गुंदे मात्रों मिडिया के मित्र जरा सैट करकर बैच देए प्लीज कैमरामेन सारे यहां फोकस करके बैच जाओ में यहीं खड़ा रेकर बोलने वाला हुए बैच जाए भईया मैं जिद्धी टाइप का आदमी हो बाद में ही बोलूंगा पूलिस वाले भी जरा पूरा कॉरिडॉर खाली कर दो कुछ नहीं होने वाला है पूलिस के मित्र भी जरा साइड में हट जाए और बीच में खड़े हैं वो भी स्तान ले ले जरा मित्रवाज एक संयोग है बहुत समय पहले कारेक्रम का जाए हो चुका था परन्तु कल ही इलेक्षन की घोशना हुई और आज मैं आप सब के बीच में है इद्राबाद में तिलंगाना की राद्विती में आप सब के बीच में जब किसंजी ने बताया है कि अलग-अलग समाज के लोग गुद्दी जी भी लोगों के साथ मुझे बात्चीत करनी है मुझे लगा कोई हॉल के अंदर कारेक्रम आयोजित करा होगा परन्तु एक लॉन में कर दिया है थोड़ी असुविदा आप लोगों को हो रही है सबसे पहले पार्टी की और से आपको जो असुविदा हो रही है इसके लिए मैं समापराथना करकर मेरी बात की सुरुवात करना जाता है मित्व आने वाले दिनों में तेलंगाना की जंताने तई करना है कि अगले पांच साल तक तेलंगाना का सासन की इस व्यक्ति के हाथ में रहेगा की इस पार्टी के हाथ और कुल मिलाकर तेलंगाना के सामने तीन आप्षन है एक भारतिय जंता पार्टी है दूसरा कॉंग्रेस पार्टी है और तीसरा अभी जो तेलंगाना में सासन केर रहे है चंद्रसिकर रावजी की पार्टी है एक तीनों पार्टीों के बीच में से तेलंगाना की जंता ने तई करना है कि आने वाले पांच साल तक तेलंगाना का सासन की इसको देना है इसकी बात करने से पहले मैं थोड़ा आप लोगों को दस साल पीछे ले जाना चाहता हूँ 2013 का देश का परिदुरुश्य में आपको याद कराना चाहता हूँ 2013 में इस देश में कॉंग्रेस के नेत्रूतों में यू पी ए की सरकार थी और ये सारी मंसवादी पार्टियों का एक जंगट दस साल से देश परसाशन करा और दस साल के बाद 2013 में इस देश की स्थिती क्या थी 2013 में इस देश की स्थिती पूरे देश के अंदर एक अविश्वास फैला था कि भारत का कल क्या होगा 12.00.00 करोड के ल में गोटारे बस्तार एक के बाद एक के बाद के कंग्रेस चासन के है कही हई-कोड के द्वारा के सुप्रीम कोड के द्वारा कभि विजिलन्स कमिशन के द्वारा बहार आ स्वास का माहोल बन गया था कि हमारी सिस्ट्रीम पूरी कॉलट्स हो गई है क्या देश की सुरक्षा कोई थोड धिकाना नहीं थे दिल्ली कीरी देश की राजदानी दिल्ली में भी महिलाये सुरक्षित नहीं थे आंत्रिक सुरक्षा पूरी तरह चर्मराई हूँ आए दिन पाकिस्तान के आतंकवादी देश के अंदर घुसकर बंदमाका करते थे जवानों के सर काटकर ले जाते थे दिल्ली की सरकार में मौनी बाबा मन मौन सिंग उप नहीं कर सकते थे कोई पत्ता नहीं विदोस्यों के अंदर देश की साख नीचे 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 जा रहे है युवा आक्रोश से भढ़ा था मैलाय असुरक्षित थी उद्योपती अपनी उद्योपती और पुल्वाम में दो कांड किये दोनों कांड में सर्जिकल स्ट्राइक और एर्श्ट्राइक करकर पाकिस्तान को ऐसा मुह तोर जवाब दिया कि आज वो सारे अपने जगे पे एक ठीकाने पर बैठें जो दुनिया में कभी भारत के प्रदानमंत्री जाए तो उस देश के राष्ट्राद्यक्स के कैलेंडर में उसका उचित स्थान नहीं होता था विदोशों में वो भारत का सनमान G20 के वक्त हमने देखा था राष्ट्र पिता महात्मा गांधी की समाधी पर देश के 20 से जड़ा देशों के राष्ट्राद्र तो nhất वक्त हर बार्तियका छाती घजगज फूल गए दुनिया में कोई भी समस्या हो चाहे Global Warming हो, चाहे परियावण का मसला हो चाहे Solar Alliance बनाना हो चाहे Green Energy की बात करनी हो चाहे Terrorism के खिलाब एक साजा लडाई लडनी हो हर जगह पे भारत के प्रदानमंत्री क्या बोलते है इसकी दुनिया राह देखती है और भारत के प्रदान मंत्री जो बोलते हैं उस रस्ते पर दुनिया के काफी देश आच चलने के लिए तैयार हो गए देश का अर्थतंत्र पॉलिसी पेरालिसिस के कारण चर्मराया हुआ था अटल जी इस देश के अर्थतंत्र को ग्यारवे स्तान पर छोड़ कर गए थे दस साल तक अर्थसास्त्री मनमोहन सिंग जी ने सासन किया उन्होंने एक बहुत बड़ा उपकार किया कि देश के अर्थे दंतर को 11 नंबर से 10 नंबर पर नहीं जाने दिया 11 नंबर समाल कर रखा नरेंद्रमोदी जी प्रधान मंतृ बने और प्रधान मंत्री बनने के बाद 9 साल के अंदर इस देश का अर्थे दंतर साल के अंदर दूसरे की दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थवियस्ता भारत बनेगा इसमें किसी को सक नहीं हुआ भारत की विदेश निती और स्पष्टताओं से भरी हुई थी विदेश निती और स्रक्षा निती के बीच में कन्फुजन चलता था मोदी जी ने भारत की विदेश निती को स्पष्ट कर दिया हम दुनिया भर के साथ सबसे अच्छे रिष्टे चाते हैं मगर भारत की सिमाओं की सुरक्षा हमारी प्रात्मिक्ता है भारत की रक्षा हमारी प्रात्मिक्ता है और इसके कारण एक स्पष्ट विदेश निती के साथ हम आगे बड़े हैं इंडस्ट्रियल डेवलप्मेंट सटीक निती निर्धारन के कारण आने वाले पचीश साल तक जो क्षेत्र दुनिया के अर्थ तंत्र के दिशात आई करने वाले हैं चाहे वो सोलार एनर्जी की बात हो इलेक्ट्रिक वेहिकल की बात हो ग्रीन हाइडोजन के प्रोडक्शन की बात हो ड्रॉन टेक्नलोजी हो अंतिरीक्स के अंदर अंतिरीक्स के विज्ञान का उप्योग करकर अर्थ तंत्र को गती देने की बात हो हर छेत्र के अंदर भारत ने आज पायोनियर स्टेटस प्राप्त कल लिया है और इस लिम्ब उपर इस नहीं उपर आने वाले 25 साल में हम दुनिया का प्रमुक अर्थ तंत्रब बनने जा रहे हैं इतने स्टार्टप और इतने इनिकोन स्टार्टप दुनिया कलपना नहीं कर सकती थी भारत नौ साल के अंदर इतने इनिकोन स्टार्टप प्राप्त कर सकता है क्या अज भारत के युवाओं को विश्व के युवाओं के साथ स्परधा करने के लिए एक मजबूत मंच एक मज प्रबूत प्लेट्फोर्म देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है अमारे प्रदान मंत्री जी ने किया है एक नो साल के अंदर देश की परिस्थित के अंदर आमुल चुरु परिवर्तन हुआ क्यूं हुआ क्यूंकि एक प्रामानिक नेत्रूत्व एक विजनरी नेत्रूत्व एक महंती नेत्रूत्व और एक जनता के साथ जुडा हुआ सम्वेदंसिल नेत्रूत्व नरेंद्र मोधी जी ने इस देश का नेत्रूत्व किया और भारतिय जन्ता पार्टी सिद्धान्तों के आधार पर चलने वाली पार्टी मैं आज इस खुले मन से निसंकोच कह सकता हूँ चंद्रसेखर राव कल अपनी पार्टी के सिद्धान्तों की गोशना करे अगर कोई है तो किस पॉलिसी पर ये पार्टियां चलती है कोई पॉलिसी नहीं है कविता को जेल जाने से बचाना और के टी आर को मुख्यमंत्री बनाना इसके अलावे कोई लक्स नहीं है पार्टी ये परिवारवादी पार्टियां लोगतंत्र का भला नहीं कर सकती लोगतंत्रिक पार्टियों का चोला पहन कर अपने परिवार की राद नितिये आगे कर रहे है जिस पार्टियों में अंदर उनके संगठन में ही लोगतंत्र नहीं है वो पार्टी लोगतंत्र के प्लेटफरम का उप्योग जनता के कल्यान के लिए नहीं कर सकती वो अपने परिवार के कल्यान के लिए कर सकती है और मित्रों इसलिए मैं तेलंगाना की जनता को अधिवेदन करने आया हूँ यहां डाक्टर बैठे, इंजिनियर बैठे, चाटा एकाउंटन, कौस्ट एकाउंटन अलग-अलग समाज के लोग, रिटायट, बिरोक्रेट, बहुत सारे लोग बैठे आप लोगोंने तईन करना है कि तेलंगाना को किस दिशा में जा रहा है आप लोगोंने तई करना है कि तेलंगाना का भविश्या किस पार्टी के हाथ में जिस गाड़ी का स्टियरिंग मजलीस के हाथ में हो वो तेलंगाना को सही रास्ते पर नहीं ले जा सकती जिस गाड़ी का स्टियरिंग राष्ट्रवादी ताकतों के हाथ में हो वो ही तेलंगाना को सही रास्ते पर ले जा सकती अभी अभी आजादी के 75 साल समाप्त हुए आजादी का अमरूत महोसव मोदी जी ने बड़े धाम धुम से कोरोना हरने के बावजुद मनाया अमरूत महोसव मनाने के बाद उन्होंने देश की जन्ता का अहवान किया है कि आने वाले 25 साल 2023 से 2047 तक के 25 साल यह आजादी का अमरूत काल है और आजादी के अमरूत काल संकल्प लेने का समय है और संकल्प को सिधी में परिवर्तित करने का समय है उन्होंने 130 करोर भारतियों के सामने लक्स रखा है कि हर चेत्र के अंदर जब देश आजादी की सताब्दी मनाता हो तब हर चेत्र के अंदर भारत वीश्व में सबसे प्रथम हो भारत ही प्रथम हो ऐसे भारत की रचना करना हमारा लक्स होना जाए और इसकी नीव डालने का है समय चाहे 2023 का तेलंगाना का चुना हो चाहे 2024 का लोक्सपा का चुना हो देश की और तेलंगाना की जनता ने इत्ताई करना है कि देश किसके हाथ में सौपना है अपने परिवार का सोचने वाले लोगों के हाथ में पहुँचना है या समगर देश के गरीब से गरीब व्यक्ति को आगे बढ़ाने की सोचने वाले पार्टियों के हाथ में देश था 12 लाग करोड के गपले गोटा ले ब्र surgeries नेट्रूतों के हाथ में देना है यह यह एक भी गोटा लेके बगर 10 साल सासन करकर चटान की तरह एक मजबूत भारत की रचना करने वाले नेट्रूतों के पर देना है और यह नीरे करने का समय अगले महिने है इसलिए मैं आज किशन जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ वैसे तो कोइंसिडन्ट है कि कल ही नौटिफिकिशन बाद पड़ा है और आज मुझे आपके सामने खड़ा होकर मेरी बात करने का उन्होंने मुझे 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 दिये मित्रो इस देश में साट करोड लोग ऐसे थे जिनके घर में बैंक एकाउंट नहीं था मुझे मालूम है जिस मंच पर से जिस लोगों जिन लोगों के सामने कह रहा हूँ उनके लिए चीजे कभी सहन करने का इसो ने मौका नहीं दिया है मगर जो साट करोड लोग हैं हमारे भाई बैंक हैं साट करोड लोग ऐसे थे जिनके घर में बैंक एकाउंट नहीं था जिनके घर में स्वाचाले नहीं था जिनके पास घर ही नहीं था पीने का पानी नहीं था घर में गैस का सिलिंडर नहीं था उनके स्वास्त की सुविदाय नहीं थी जिनको भरपेट खाने के लिए अनाज मुहया नहीं कराया जाए यह 9 अर्स के अंदर वो 60 करोड लोग मतलब 10 करोड परिवार 11 करोड परिवार को 3.5 करोड लोगों को घर दिया 9 करोड लोगों को गैस का सिलिंडर दिया 12 करोड सोचाले बनाए 3 करोड घरों के अंदर बिजली पहुचाई और 60 करोड लोगों को 5 लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा नरेंद्र मोदी जी ने करी और प्रती व्यक्ती प्रती मा 5 किलो अनाज उन लोगों को देने की व्यास्ता करी है कम से कम हर बच्चा भुखा नस होए इसकी व्यास्ता नरेंद्र मोदी सरकार ने अभी अभी जावडेकर जी कोरोना की बात कर रहे थे कोरोना आया तब मैं भी मोदी जी के नेत्रूत में व्यास्ता में सामिल था दुनिया भर के लोग अपने देश की चिंता नहीं करते थे ये पस्चिम के देश यूरोप के देश अपने देश की चिंता नहीं करते थे हरोज कहते थे भारत का क्या होगा और चिंता वाजीब भी थी, 130 करोड की आबादी, comparatively हमारा health infrastructure ठीक नहीं था, क्या होगा, मगर जब कॉरोना समाप्त हुआ, सारी दुनिया ने स्विकार करा, कि कॉरोना के सामने सबसे अच्छी लड़ाई, नरेंद्र मोधी के नित्रुत में भारत लड़ाई, कारम क्या, दुनिया भर में कॉरोना के सामने लड़ाई, सरकारे लड़ी, भारत में कैंडर सरकार, राज्य सरकार, और 130 करोड लोग मिलकर कॉरोना के सामने लड़े, तब जाकर हम जीते, जब मोधी जी ने कहा दिया जलाओ, राहूल बाबा मजाक उड़ाते थी, मोधी जी ने जनता करफि किया, के सियार गारू मजाक उड़ाते थी, मोधी जी ने गंटी बजाकर जागरूती लाने की बात करी, के टी यार ने हस्यास पद निवेदन किया था, मोधी जी कॉरोना का वेक्सिन देने की सुरुआत करी, इराहूल गांदी ने कहा, कि ये तो मोधी वेक्सिन है, भरोसा मत करिये, मित्रो अमेरिका जैसे लोगों को देसों में भी वेक्सिनेशन करते ये, करते ये करते, और vaccination के बाद certificate लेने में कई दीन लग गए कई माँ लग गए भारत के अंदर 130 करोड लोगों का vaccine चाहे अरबोपती हो चाहे गरीब से गरीब व्यक्ति हो उसको देने की व्योस्ता हुई और अपने मुबाइल पर मोदी जी के हस्ते फोटो के साथ certificate online आ गए टेक्नोलोजी का उपयोग शाषन के अंदर किस प्रकार से किया जा सकता है उसका उत्कुरुष्ट उदारन दुनिया के सामने नरेंदर मोदी जीने की G20 में सारी दुनिया के राष्ट्रा द्यक्स यहां आयते सब चकाचौन थी क्या आपकी online payment की व्योस्ता, digital payment की व्योस्ता इतनी जल्दी से भारत जैसे देश में कैसे हो गई कोई राष्ट्रा द्यक्स की पत्नी दिल्ली के बाजार में गई थी और सबजी बेचने वाले की लौरी पर पेटीम का वो सिंबॉल देखा जहां से मोबाइल से payment कर देते थे उन्होंने ट्वीट किया था यह परिवर्तन नरेंद्र मोदी जी लेकर आए और अभी अभी कुछ महिना पहले मैं तो बड़ा आश्चरे चकीत हूं मैं बदपन से सारवजनिक जीवन में हूँ जी ट्वेंटी होने के पहले ही जब चंद्रयान चंद्रमापर सफलता के साथ उत्रा भारत का बच्चा बच्चा ये सफलता के साथ अपने आपको जोग ली हर आदमी का हर बच्चे का हर मैला का रदेगर्व से भर गया कि भारत चंद्रमापर पहुंच गया मैंने इतने लंबे सारवजनिक जीवन में ऐसा माहूल नहीं देखा था 1986 में जब कपिल देव के नेत्रूत में वर्लक अब जीते थे तब साथ ऐसा कुछ माहूल बना था उसके बाद पहली बार चंद्रयान का माहूल दी था मैं आज आपको मेरा नीजी अनुभव कहना चाहता हूँ चंद्रयान हो गया होने के सफल लेंडिंग हो गई होने के बाद आदे गंटे बाद मैं एक मंदिर में जहां हरोद में जाता हूँ आदिल्ली दर्शन करने के लिए गया हनुमान जी का धन्यवाद करने के लिए गाया बाहर एक माई सालों से वहाँ भिक्सा मागती है मैं 2012 से देख रहा हूँ दीन अच्छा चा मैंने बुला आज माई को भिक्सा दे तो मैंने माई को कुछ देने का प्रयास किया उन्हें का साब आज कुछ नहीं लेना है मैं को क्यों मैं क्या हो गया क्या चंद्रयान पर हमारा चंद्र पर हमारा यान पहुँच गया आज भिक्सा नहीं मागनी इस अंतोस जो है देश के नागरिक को देश के विकास के साथ देश की सिध्यों के साथ जोडने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है G20 के अंदर सारे देश के राश्टा द्यक्स भारत की व्योस्ताओं की भारत की सुरक्षा की भारत की अर्थतंत्र की और भारत के विदेश्दिती की जब प्रसंसा करते हैं तो मन खुसी से फूल जाता है और अभी अभी नई पार्लामेंट का लोकारपन और नई पार्लामेंट में पहला बिल इस देश की मातरू सक्ति को 33% रिजर्वेशन देने का मोधी जी लेकर आए पूरी दुनिया अस्चरे चकीत है कि भारत जैसे देश में सरवानु मत से इतनी सरलता से विबन रिजर्वेशन कैसे हो सकता है मगर कहते हैं न दम है तो सब कुछ मुमकिन होता है बच्चे इसलिए नारा लगाते हैं मुदी है तो मुमकिन है मित्रो कई ऐसे मसले जो देश को सालों से अटके हुए थे और मेरी आयू के लोग ऐसा सोतने लगे थे कि ये कभी होगा या नहीं होगा देश का समविदान बना तब से ये देश की मन की इच्छा थी हर नागरी की इच्छा थी कि धारा 370 समाप्त हो जाए और कश्मीर इस देश के साथ हमेशा के लिए जो जाए और इतनी बड़ी अहितियासिक गल्ती मोदी जी को आपने दूसरी बार प्रदान मंत्री बनाया मोदी जी ने हस्ते हस्ते पार्लामेंट में पांच अगस्त दो जार उननिस को दारा 370 समाप्त कर देए और जार्थ कस्मीर में एक साल के एक करोड असी लाग परियटक जाते हैं और कस्मीर में आतंक वाद समाप्ते के कगार पर खड़ा है जो लोग कहते थे दारा 370 को हाथ लगाओगे खुन की नदिया बेजाएगी खुन की नदिया छोड़ो किसी की कंकर चलाने की हिम्मत नहीं हुई है कंकर चलाने की साले सो हम राद देखकर बेठे थे 550 साल से कहुध्या में जहां प्रभुश्री राम का जन्म हुआ था वहाँ भव्य राम मंदिर बनना चाहिए कितना बड़ा लंबा संगर्स साहे दुनिया में इतना बड़ा अंदोलन किसी एक मुद्दे पर कहीं नहीं चलाओगा साड़े 500 साल से लाखो लोगों का बलिदान नीने नहीं होता था और खुन का कत्रा बनाए बगर मोदी जी ने वहाँ भुमी पुजन भी कर दिया और जन्मरी में प्रभुशी राम का मंदिर भी सर्जिकल स्ट्राइक हो या एस्ट्राइक हो एस सारी चीजे पहले अमेरिका और इजराइल के लिए रिजव मानी जाती थी मोदी जी ने ये दो देशों के नाम के साथ हमारे महान देश भारत का नाम जोड़कर भारत को सुरक्सित पनाने का और ये सारा इसलिए हो सका है कि विचारदारा का आधार पर चलने वाली पार्टी सासन कर रही है एक मजबूत पारदर्सी प्रामानिक और महंती समवेदन्सिल नेत्रुतो इस देश का नेत्रुतो कर रहा है इसलिए मोदी जी के नेत्रुतो में भारत दिन दूनी राज चोगुनी प्रगती कर रहा है आध दुनिया में दूसरे नंबर का देश है मोबाइल बनाने वाला भारत है तीसरा बड़ा स्टार्टप रखने वाला देश भारत है रिन्यूवेबल एनर्जी में हम चोथे नंबर पर पहुँचे हैं कई प्रकार के इस दिया हमारे देश के अंदर हमने प्रापठ की है और मोदी जी ने परिवार की पॉलिटिक्स को समाप्त करकर पॉलिटिक्स और परफॉमंस जो परफॉम करेगा वो ही देश पर सासन करेगा इसको एस्टाबिलीज करने का काम और अभी सारे एक कट्ठा हो गए आपने देखा होगा एक के साथ एक हाथ मिला कर बड़े लंबे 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 फोटो हो आते हैं क्योंकि इनके पास विकल्प नहीं है इसको ध्यान से देखेंगे तो ये सारी परिवारवादी पार्टी जो अपनी अगली पिड़ी के लिए राधनिती के अंदर है हम अगली पिड़ी के लिए राधनिती में नहीं है भारत ये जनता पार्टी राधनिती में है तो भारत माता को विश्व में सबसे पहले स्थान पर पुछाने है जब उद्धियस ही परिवार का कल्यान करने का हो तो जन कल्यान नहीं हो सकते और मैं तिलंगाना की जनता को यही कहने आया हूं आंत्रिक लोक्त दंत्र न हो, परिवार वादी पार्टिया हो सिद्धान्त कोई नीती न हो, ऐसी पार्टियों के हाथ में तिलंगाना को मत दिचे और मैं तो कई बार सोच कर परिशान हो जाता हूं तिलंगाना के लिए निजाम से क्रूर सासन की मुक्ती से बड़ा कोई बात हो सकता है क्या मुझे बताईए आप लोग इससे बड़ी बात कोई तिलंगाना के लिए हो सकती है क्या सत्रा सप्टेंबर हैदराबाद विवोचन लिन जब केसियार ने पार्टी बनाई उन्होंने कहा था कि हम इसको राज्यके उच्छव के रूप में मनाएंगे मगर हिम्मत नहीं चली तुरुष्टी करण की इरादनीतिक के कारण मजलिस का साथ चाहिए मैं आज सारोजनिक रूप से कहता हूँ मोदी जी ने दो साल से सत्रा सप्टेंबर परेड ग्राउंड के मनाने का नीन किया है आप भारतिय जनता पार्टी की सरकार बना दो हर गाव, हर चौपाल, हर जिले के अंदर हिदराबाद भी मोचन दिन मनाया जाए तेलंगाना की आजादी पर भारत की आजादी पर अब घर्व नहीं कर सकते हैं कि इस प्रकार की तुरुष्ट्री करण की एपिस्मेंट की पोलिटिक्स वाट बेंक की इतनी अहमें तो हो सकती है क्या और अगर यही है तो इसके आधार पर बैठे हो, इसका सपोर्ट लेगर बैठे हो कैसे तेलंगाना का भला कर सकते हो हैदराबाद सहर का भला कैसे हो सकता है अरे मैं तो भाग्य लक्ष्मी माता के दर्शन करने गया उन्होंने कहा कि यहां आकर एटमोस्पिर बिगाड़ कि सियार बाबू मेरा भाग्य लक्ष्मी माता के दर्शन करने से एटमोस्पिर नहीं बगड़ता है बिगड़ता है तेलंगाना का भाग्य चाह होता है किस प्रकार की सोच के साथ यह लोग आगे बड़े वो लोग वाट बेंक की रादनिती कर रहे हैं हम विकास और आत्मईश्वास की रादनिती कर रहे हैं हम वो लोग entitlement की बात करते हैं हम empowerment की बात करते हैं और वो लोग परिवार के लिए काम करते हैं हम तिलंगाना के लिए भारत के लिए काम करते हैं के सी आर के नेत्रुतों में नीलू, निधूलू और नियामकुलू के सूत्र के साथ उन्होंने अंदोलन किया था तीनों की स्थिती क्या है? जल जैसी पवित्र कोई चीज नहीं हो सकती हर व्यक्ति के सरीर में 60 प्रतिसत पानी होता है जल के बगर जीवन संभवी नहीं है, जल के बगर प्रूसी संभवी नहीं है जल के बगर अर्थतंत्र का विकास संभवी नहीं है ये मुद्दे पर अलग तेलंगाना का अंदोलन चला और आपने काले स्वरम योधना में भ्रष्टाचार करकर संपती बनाने का काम किया सर मानी चाहिए आप पला मुरू रंगा रेड़ी लिप्ट इरिगेशन योधना में भी बड़ा कवभान किया और पांच साल तक पूरा नहीं हो पाया आपने नीलू का वादा पूरा नहीं किया आपने नीदूलू की बात करे धन की बात करे तो तिलंगाना को जब तिलंगाना राज्य बना जब 400 करोड सर्पलस था रेवन्यू सर्पलस ट्रेट था और आज टोटल साड़े साथ लाग करोड का रून तेलंगाना जैसे छोटे राज्य के सर पर डाल दिया है मैं पूछना चाहता हूँ चंद्रसेकर राव को इंफ्रस्ट्रक्चर के सारे काम नरेंद्र मोदी जीने किये है नौ साल में नौ लाग करोड रूपिया तेलंगाना के विकास के लिए नरेंद्र मोदी सरकार ने खर्च किया है चाहे मेट्र हो हो चाहे हाईवे हो चाहे एरपोर्ट हो चाहे ट्रेन हो चाहे वंदे भारत बनाना हो चाहे इन्वियर्सिटिया बनानी हो चाहे इंस्टिट्यूशन लाने हो तो अपने साड़े साथ लाग करोड कहां डाले हर गरीब कौनाज मोदी जी बेज रहे है गैस का सिलिंडर मोदी जी ने बेचा सौचाले मोदी जी ने बना कर दिया रोड मोदी जी ने बनाए मेट्रो ट्रेन और वन्दे भारत मोदी जी ने बनाए एरपोर्ट का एक्सपंसिन मोदी जी ने किया तो आपने 7,5 लाग करोड कहां डाले इसका हिसाब तेलंगाना का युवा आज आपसे मांग रहा है लेकर जाना और रोजगार की बात करें तो एक वार मेरा केसी यार से विनन्ती है कि अपने दोनों गोशना पत्र को एक बार सारवजनिक रूप से है इदराबाद की एक आम सभा में पढ़ ले हिम्मत है तो उन्होंने दलीत को चला है युवा को चला है आदिवासियों को चला है हर जगे पे वादा खिलापी की करप्शन किया है किसी यार ना सिक्सा में भरती कर पाए ना इनिवर्सिटियों में ना छोटे अस्पतालों में भरती कर पाए रूजगारी का वादा आपने रूजगारी के वादे पर आप फेल हो गए कि सिहर साब आपको तिलंगान की जनता से वॉट मागने का कोई अधिकार नहीं है मित्रो इसलिए मैं आज आप सब के सामने आया हूँ आप सब लोग आपका सिर्फ एक वॉट नहीं है आपका मत आपका वॉट अनेक लोगों का माग दरसन करने वाले वह उटके समाज के अंदर एक विशिश्ट रिथान रखने वाले लोग एक डाक्टर होता है तो खुद तो सोचता ही है सात में हजारों लोगों को मागदर्सन भी करता है एक सिक्सक होता है तो सेंकडो लोगों का मागदर्सन करता है आपकी जिम्मेदारी है कि पैसों के बल पर किये हुए प्रचार की बात में आना है या कॉंक्रीट डेवलपमेंट किस पार्टी ने किया है और कौन पार्टी कर सकती है इसका इवल्यूशन करकर वाट तै करना है क्या मोदी जी के नेत्रुत में महान भारत बनाने की यात्रा में तेलंगाने जुनना है या के सियार के बेटे को मुक्यमंद्री बनाने के लिए जो पार्टी काम करे इसके साथ जुनना है और KCR हर सब्ता एक अफ़ा चला देती है कि हम NDA में जाएंगे हम एक करेंगे मैं सारवजनीक रूप से हैदराबाद की जनता के सामने कह कर जाता हूँ हमारा KCR के साथ कभी बैठना नहीं हो सकता जो मजलीस के साथ है उसके साथ भारतिय जनता पार्टि कभी नहीं जा सकते है जो प्रेश्टाचार कर रहे हैं जो परिवारवादी उनके साथ हम नहीं जा रहे हैं अरे KCR बाबू काहे को जूट बोल रहे हो आपके विरोधी वॉट में बटवारा करने के लिए कॉंग्रेस मजबूती से लड़ने का नाटक कर रही है कि कॉंग्रेस नहीं चाहती कि यहां से किसी आर का सासन जाए केंद्र में साथ कुछ कम पड़ जाए तो किसी आर इनकी मदद करे मगर आप दोनों निरास होने वाले हो केंद्र में फीर से दो तिहाई बहुमत के साथ नरेंद्र मोदी की सरकार्म मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ कॉंग्रेस को वाट दोगे तो भी मजलीस के पास जाएगा और केसी आर को वाट दोगे तो भी मजलीस के पास जाएगा कॉंग्रेस को वोट दोगे तो भी भ्रस्टाचारी सासन आएगा के सी आर को वोट दोगे तो भी भ्रस्टाचारी सासन आएगा कॉंग्रेस को वोट दोगे तो भी परिवार की पार्टी चलेगी के सी आर को वोट दोगे तो भी करिब परिवार की पार्टी अगर मदली से निजाज पानी हैं ब्रश्ट्राचार विहिन सासन प्राप्त करना है और तेलंगाना का कल्यान करने वाली सरकाल लानी है तो एक मात्र रास्ता है नरेंद्र मोदी के नेत्रुतों में कमल फूल की भारतिय जनता पार्टी की सरकारों और मैं इसलिए आज हिद्राबाद के सुगन जन मेरे सामने बैठे हैं इस सब को करबद विननती करने आया हूँ कि चुनाव की घोशना हो चुकी है कई बार एक फैसला दसकों के लिए राज्य के लिए महतवपून होता है इतना ये महतवपून चुनाव है तो मेरा आप सभी से निवेदन है कि मोदी जी पर भरुसा करिए भारतिय जनता पार्टी को तेलंगाना में सरकार बनाने का मौक दिजे हम तेलंगाना को भारत का सबसे अच्छा राज्य बनाने के लिए पूरा प्रयास करेंगे मेरे साथ बोलिये भारत मता की भारत मता की भारत मता की वन दे वन दे वन दे वन दे किस्ट पषादिकरों तो काईल दी प्रपोस्ट आप थैंक्स सब्बाक ने नमस्कारवो ए रोजू मना तेलंगाना इंटेलेक्ट्शेल्स प्रफेश्ट्नल्स मेटिंगी इन पेद्ध संक्यलों मिरं अंधर उच्छार इंटेमित्र लारा मी रंधरोका दुरुणनिस्चियमते उच्चार ने डखक क्लियर गारदम होत्तुंदी मनकु डबल सरकार, डबल इंजिन सरकार कावाली सालु दुरा, सलवु दुरा अंचपड़ान की मनमंदम निर्णाइंशकु नवनई ना करदम होत्तुंदी मी तरुफुना, नेरोका हाम इजदावान कु ना लो मनकिशन रेडिकार की इसारी मनकु बना तेलंगारा रास्टन लो बीजेपी सरकार तपगंडा उस्तुंदी अमिर्शाद जी से मैं निवेदन करता हूँ सर जी, हम सबका ये निर्णाइ है हम लोग यहां के तिलंगाना की इंटलेक्शियोल्स और प्रोफेशनल्स लीजी ने ये निर्णाइ ले लिया है कि अभी बस है सालो दोरा, सालो दोरा अभी यहां पे डैबल इंचन सरकार बनना है इस देश में जो दूसरे राष्च में जो विकास्ट हो रही है जो हमारे तिलंगान में क्यों नहीं होना चाहिए और इस जंग में हम लोग उतर गई हैं इस जंग में हमारे हाथ मج़बूर करने के लिए आप आए हैं आप आपसे शुक्र गुजार है हाबारी है हम ये प्रारदना करते हैं आपसे बार बार आप तिलंगान आए आप आवाज दीजिए और हमारे हाथ मजबूत कीजिए मी अंदर तरफ ना ने नमी शागार की कुर्टगन दिलप कुंटू मी अंदर की गोड़ा ने नो कुर्टगन दिलप कुंटना नो जैहंज भारत माता की भारत माता की भारत माता की नाशकारों